गुम है किसी के प्यार में के Set पर shagun pandey ने किया हंगामा, रुकी शूटिंग, गर्लफ्रेंड पे हुआ shagun pandey को शक। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly और मैं हूं आपके साथ रजनी दुबे। गुम है किसी के प्यार के Set से एक बहुत बड़ी खबर सामने आई। जी हां, मेरा बालम थानेदार के वीर यानी कि shagun pandey ने Set पर काफ़ी ज़्यादा हंगामा किया क्योंकि उन्हें अपनी गर्लफ्रेंड यानी कि sumit singh जो रीवा का किरदार निभा रही हैं गुम है किसी के प्यार में, उन पर काफ़ी ज़्यादा शक था कि वो अपने को स्टार के साथ रिलेशनशिप में है। अब shagun pandey जवाब मांगने के लिए Set पर पहुंच गए और काफ़ी ज़्यादा उन्होंने हंगामा कर दिया और मामला इतना ज़्यादा बढ़ गया कि sumit singh को पैनिक अटैक आ गया, जिसकी वजह से शूटिंग को भी रोकनी पड़ी। एक्ट्रेस sumit singh की पर्सनल लाइफ अचानक विवादों में आ गई। रिपोर्ट की माने तो sumit Singh टीवी सीरियल मेरा बालम थानेदार में नजर आ रहे एक्टर shagun pandey को डेट कर रही हैं। अब सुमित पर आरोप लगा है कि वो शगुन को धोखा दे रही थी। रिपोर्ट की माने तो sumit singh और shagun pandey के बीच गुम है किसी के प्यार के Set पर भयंकर झगड़ा हुआ। सुमित पर आरोप लगा है कि वो अपने को स्टार के साथ रिलेशनशिप में है, जिसकी भनक shagun pandey को लग गई और वो Set पर पहुंच गए। इस दौरान सुमित और शगुन के बीच काफी ड्रामा हुआ, जिस वजह से शूटिंग को पूरे दो घंटों के लिए रोक दिया गया था। अब इस पर sumit singh का रिएक्शन सामने आया है। उन्होंने कहा, ये सारी खबरें फेक हैं, मीडिया की सभी खबरें मनगढ़ंत हैं। हाँ, शगुन Set पर आया था, लेकिन इसलिए नहीं कि वो मेरा बॉयफ्रेंड है। मैं तो साफ तौर पर कहना चाहूंगी कि शगुन और मैं एक दूसरे को डेट नहीं कर रहे हैं। हमने मीत में साथ में काम किया था, इसलिए वो Set पर मुझसे मिलने आया था। मैं शगुन के साथ कॉल पर बात कर रही थी और तभी मेरी तबीयत बिगड़ गई। हम दोनों एक दूसरे को काफ़ी पहले से जानते हैं और वह मेरी तबीयत के बारे में भी जानते हैं, इसी वजह से वो आया। शगुन ने Set पर आकर कोई भी सीन क्रिएट नहीं किया। मुझ पर शूटिंग में देरी करने का भी आरोप लगा था, लेकिन मैंने टीम से कहा था कि मैं काम करूंगी और इसे मैनेज भी कर लूंगी। उन्होंने ही कहा कि थोड़ा आप आराम कर लो। अब इस पर sumit singh ने तो रिएक्ट करते हुए न्यूज़ को फेक बताया है, लेकिन Set के एक सोर्स की माने तो उसने कहा है, एकदम कबीर सिंह जैसे आए, इतनी आवाज़ आ रही थी कि मेकअप रूम तक सुनाई दे रहा था। फिर हीरोइन को पैनिक अटैक आ गया और शूटिंग दो घंटों के लिए रोक दी गई। इन सब के बीच फिर ब्रेकअप हुआ और हीरोइन को जैसे तैसे समझाकर Set पर लाया गया। भाई, इस पर सुमित ने तो कहा है कि ये सारी चीजें फेक न्यूज है, लेकिन सोर्स की माने तो ऐसा हुआ है। गुम है किसी के प्यार के Set पर काफी ज्यादा हंगामा हुआ और दोनों के बीच ब्रेकअप भी हो गया। अब इस खबर में कितनी सच्चाई है ये तो वक्त आने पर पता ही चल जाएगा, लेकिन कहते हैं ना कि जहां पर आग लगी रहती है धुआं भी वहीं से आता है। इस खबर पर आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, ऐसी ही चटपटी और गॉसिप खबरों के लिए बने रहिए First India Telly के साथ।